सलाम, आदाब, नमस्कार। आप देख रहे हैं Nation Info Hub. मैं हूं इजहार_अहमद। आज की एक खास वीडियो किंग महेंद्र_प्रसाद को लेकर है। उनका निधन हो गया और उसी को लेकर देखेंगे उनका कहां पे निधन हुआ और उन्होंने किस तरीके से राजनीति दल को ज्वाइन किया। बिहार के जाने माने बिलियनर एवं राज्यसभा सांसद किंग महेंद्र_प्रसाद का निधन हो गया। किंग महेंद्र_प्रसाद 8 जनवरी 1940 को पैदा हुए। 27 दिसंबर 2021 को 81 साल की उम्र में उनका निधन हो गया। अगर हम किंग महेंद्र की बात करें तो उनकी शुरुआती ज़िंदगी बहुत ही गुर्बत में गुजरी। 31 साल की उम्र में उन्होंने एक फार्मा कंपनी की बुनियाद डाली और उसकी ज़िंदगी एक पटरी पर आ गई और सही तरीके से गुजरने लगी। उसके बाद उन्होंने फिर बाद में एक और फार्मा कंपनी की बुनियाद डाली। इस तरीके से उन्होंने दो फार्मा कंपनी के जो है मालिक रहे और दुनिया के अंदर उन्होंने एक बिलियनर के तौर पर अपना, अपने नाम का शुमार करवाया। लेकिन वो एक बिलियनर ही नहीं थे, वो दरअसल एक राजनीति से भी जुड़े हुए शख्स थे जिनकी राजनीति में बहुत ही पकड़ थी। पहली बार 1980 में कांग्रेस की तरफ से चुनाव लड़े और जीतकर पार्लियामेंट का रुख किया। उसके बाद उन्नीस सौ चौरासी में जो हालात बरपा हुए, लेकिन उसके बाद भी कांग्रेस की लहर होने के बावजूद किंग महेंद्र_प्रसाद हार गए और जनता दल से जुड़ गए। राष्ट्रीय जनता दल से राज्यसभा के लिए नामांकित भी हुए थे। फिर उसके बाद उन्होंने राजद का दामन छोड़कर jdu का दामन थाम लिया। नीतीश की पार्टी ने उन्हें लगातार 3 बार राज्यसभा भी भेजा। लेकिन अगर हम बात करें तो किस वजह से उनकी मौत हुई, तो बताता मैं चलूँ आपको, पिछले कुछ दिनों से उनकी तबीयत ख़राब थी और दिल्ली के अपोलो अस्पताल में किंग महेंद्र ने आखिरी सांस ली। वहीं पे उनका जो है इलाज चल रहा था और उसी अस्पताल में उन्होंने इस दुनिया को अलविदा भी कह दिया। किंग महेंद्र के मौत पर सीएम नीतीश कुमार ने जनता, अ, जताया गहरा शोक और किंग महेंद्र के मौत से jdu में गहरा शोक का माहौल भी है। पटना jdu के कार्यालय में किंग महेंद्र के मौत की वजह से झंडा को झुकाया गया। अगर हम बात करें 2021 में वो कितने के मालिक थे, कितने, जो है उनके पास, अ, धन था, तो फोर्ब्स के मुताबिक 2021 में उनकी संपत्ति जो थी 1.8 बिलियन थी। और इसी तरीके से वो एरिस्टो फार्मा और दूसरी एक और उनकी कंपनी है फार्मा की, उन दोनों के मालिक थे और उन्होंने जाते जाते वक्त तक राज्यसभा सांसद रहते हुए, हारने के बाद भी, जब वो हार गए थे उन्नीस सौ चौरासी में, उसके बाद भी उनका नाम जो है चुना गया था राज्यसभा के लिए और वहाँ तक वो पहुँचे थे। इस तरीके से उन्होंने बहुत ही एक अच्छा मैसेज देकर गए समाज में कि भले हम गुर्बत में पैदा हुए, लेकिन उन्होंने अपने हालात को बदला, राजनीतिक करियर में भी अच्छा योगदान दिया।
आज की खास वीडियो में बस इतना ही।
अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और वीडियो को आगे शेयर कीजिए। मेरे वीडियो को देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।